मैं हूँ Bear Grylls, मैं British Special Forces में काम कर चुका हूँ Everest की चोटी पर चड़ चुका हूँ और Arctic के जमे हुए समंदर को पार कर चुका हूँ Canyon Mexico, Hikers और Climbers के लिए ये किसी जन्नत से कम नहीं लेकिन हर साल यहां सैकडो लोग भटच जाते हैं मैं आपको दिखाऊंगा कि अगर आप यहां फंच जाएं तो जिन्दा कैसे निकल सकते हैं Man Vs. Why इन गने जंगलों से बाहर निकलना बहुत ही मुश्किल है पर में हार नहीं मानूँगा मैं चलता रहूँगा और तब तक चलता रहूँगा जब तक मुझे कोई नदी नहीं मिल जाती क्यूंकि नदी के किनारे ही पस्तियां होती है यह देखे ज़रा शीशा दोस्तों यह है शीशम का पेड़ और चंगल में इसी चीज़े मिलना बहुत ही बुश्किल होता है आज मुझे शीशा मेरा है तो क्यों ना मैं खुद को इसको मैं अपने बैग में रख लेता हूँ और बार में जाके इसको दस रुपेगा पेड़ भी सकता हूँ बार मैं कुक्रे विका लोका यह पार करना है कर दो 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 और जंगल में अंधेरा पहुत ही जल्दी हो जाता है अभी अंधेरा होने वाला है अब मुझे रात बिटाने के लिए यह जगा काफी अच्छी लग लगी है यहां में थोड़ी साफ सफाई करके सोने का इंजाम कर सकता हूँ तो मैंने साफ सफाई तो कर ली है अंधेरा होने वाला है और मैं यहां पर यह लगा लेता हूँ इसको जला लोगा और रात बिताने के लिए जगा भी बड़ी है यह देहें आप यह है काचा बदाम का पेल्ड और इसका स्वाद बहुत ही काचा और खटा होता है यह खाने में तो बहुत ही कड़वा होता है इसका स्वाद बहुत ही खराद है पर मुझे इससे धाई ग्राम प्रोटीन तो मिली जाएगा और मैं इससे थोड़ा खा लेजा हूँ जंगलों में ऐसे जिजे मिलना महोत ही मिश्किल होता है काचा बदाम काचा ही है प्रोटीन मुझे मिल गया वह यह देखे देदा पानी मिल गया यह किसी ने कुटों के लिए रखा है मैं भी उन में से एक ही हूँ तो मैं इसे पी सकता हूँ इस पे मेरा पूरा हक है इस तरह से चलते हैं मैंने अपनी नानी से सुना था कि जंगलों में ऐसी गुफाए जो शेर की गुफाए होती है आपने कुछ सुना शेर की बार सुनी शेर इसे के अंदर है और मुझे भी इसके अंदर जाना है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो बाइबाई टाटा गुटुबाई गया कर दो